गाइज अपन पढ़ेंगे मनोविज्ञान यानी कि PSYCHOLOGY. अब ये हर exam में आती है, करीब टीचर के exam में ज़रूर आती है फ्रेंड्स, और exam में भी आती है manovigyan PSYCHOLOGY. तो क्या होता है कि PSYCHOLOGY में एक एक नंबर लाना आवश्यक होता है, तब जाके आजकल कंपटीशन फाइट होता है। तो फ्रेंड्स आज पढ़ेंगे अपन जो PSYCHOLOGY है उसके शब्द की उत्पत्ति। तो शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, यानी कि मनोविज्ञान में या PSYCHOLOGY के शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, यानी कि ग्रीक भाषा ध्यान रखो आप, ग्रीक भाषा या ग्रीक लैंग्वेज के दो शब्द है, psyche P S Y C H E, psyche और LOGOS, दो शब्द है तो उनसे मिलकर बनी हुई है। ग्रीक भाषा के दो शब्द PSYCHE एवं LOGOS, PSYCHE एवं LOGOS. PSYCHE का अर्थ है आत्मा, ठीक है फ्रेंड्स, PSYCHE है उसका अर्थ है आत्मा और LOGOS का अर्थ है विज्ञान या शास्त्र। जो LOGOS है उसका अर्थ है विज्ञान या शास्त्र, है ना, तो या फिर अध्ययन, शास्त्र अध्ययन, ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको ध्यान रखो आप। इस प्रकार उत्पत्ति के समय मनोविज्ञान को उस शाब्दिक अर्थ या आत्मा का विज्ञान के रूप में जाना जाता है। क्या करते हैं कि इस प्रकार उत्पत्ति के जो टाइम है तो मनोविज्ञान को उस शाब्दिक अर्थ या आत्मा का विज्ञान के रूप में जाना जाता है, ठीक है। यानी कि जब इसकी मनोविज्ञान की उत्पत्ति हुई थी या इसके शब्द के अर्थ की उत्पत्ति हुई थी तो उसको जाना जाता था आत्मा का विज्ञान पहले, है ना, पहले जाना जाता था आत्मा का विज्ञान, पर अब इसका आत्मा नहीं है, अभी व्यवहार का विज्ञान है। और भी इसको दो तीन तरीके से बताया गया है और इसको आगे दूसरी वीडियो में मैं समझाऊंगा। तो फ्रेंड्स जो PSYCHOLOGY शब्द की उत्पत्ति कहीं से हुई, PSYCHE और LOGOS से मिलकर हुई है। और PSYCHE का अर्थ है आत्मा या LOGOS, है ना, LOGOS का अर्थ है विज्ञान या शास्त्र का अध्ययन। और इस प्रकार उत्पत्ति के समय मनोविज्ञान को शाब्दिक अर्थ आत्मा का विज्ञान के रूप में जाना गया। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो। और चैनल को भी सब्सक्राइब करें, इस तरह की मैं वीडियो लाता रहता हूँ। और यहाँ से पक्का क्वेश्चन आता है कई बार ऑल exam में, यहाँ से PSYCHE, LOGOS और यहाँ से पक्का क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स, ध्यान रखना आपको है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और इसी तरह से प्यार बनाए रखो आप, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नीचे।